किंग सिलेवन पंजाब और संराजर्श हैदराबाद के बीच खेले गए मुकाबले में संराजर्श हैदराबाद ने जबर्जस्त तरीके से मुकाबले को जीत लिया आपको बता देगी आईपेल के 48 मुकाबले में पहले बल्ले बाजी करते हुए संदाजर्श हैदराबाद ने किंग सिलेवन पंजाब को 213 रनों का लक्स दिया हैदराबाद ने निर्धारित 20 ओबर में 6 बिकिट गवा कर 211 रन बनाई हैदराबाद की ओर से विसकोटक बलेबाश डेविड वोनर ने एक बार फिर अपने बले से चोको छको की बरसात करते हुए ताबरतोर पारी खेली और इस पारी में डेविड वोनर ने चपन बोलो पर 81 रन की जबरजस्त पारी खेली जिसमें साथ चोके और दो आगुगलते छक्के लगाए तो वहीं साने 28 रन मनिस पांडे ने 36 रन मुहम्मद नभी ने 20 रन केन विलियंस संग 14 रन और रासित खान एक ही रन बना पाए और विजे संकर और अभिशेक सर्मा की बदोलर टीम का इसकोर्ट 212 रन तक पहुँच गया 203 रनों के लक्स का पीछा करने उतरी किंग सिलेवन पंजाब की टीम को संराइजर्स हैदराबाद की गेंदवाजों ने 166 रन पर ही रोक दिया और किंग सिलेवन पंजाब ये मुकाबला 45 रन से हार गया किंग सिलेवन पंजाब की तरफ से बलेबाजी कर रहे लोकेश राहूल ने एक बार फिर हैदराबाद को संकट में डाल दिया और लोकेश राहूल ने अपनी इस पारी में 56 बोलों पर 89 रन की जबचस पारी खेली जिसमें 4 चोके और 5 आग उगलते छक्के लगाए और अपनी टीम को जीत नहीं दिला पाए आपको पता दे कि पंजाब की तरफ से क्रिस गेल सिर्फ तीन बोल खेल कर एक चोके की मदद से चार रन बनाए तो वहीं मैंक अगरवाल ने दो चोके और एक चोके की मदद से 27 रन बनाए और निकोलस पूरन ने दो चोके और दो चोकों की मदद से 21 रन और पंजाब के बलेबाज एक के बाद एक आउट होते चले गए और हैधराबाद ने तुफानी अंदाज में ये मुकाबला 45 रनों से जीद लिया आपको पंजाब की तरफ से केल राहू लिया हैदराबाद की और से डेविट वोनर में से कौन से बल्लेबाज की बल्लेबाजी ज्यादा अच्छी लगी कमेंट करके अपनी राय जरूर दे वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें